Hello friends, welcome back to Lovely's Rasoi. तो फ्रेंड, यहाँ पे हम बनाने वाले हैं ढाबा स्टाइल पालक अंडा करी, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर अभी तक आपने नहीं बनाई तो इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पालक 500 ग्राम लगभग पालक ले लिया था। तो अच्छे से मैंने डंडी सभी इसकी हटा दी थी और पत्ते पत्ते मैंने तोड़ करके साफ़ करके और इसको धो करके मैंने तैयार कर लिया है। तो पालक आपको बिल्कुल सॉफ्ट वाली लेनी है। तो चलिए इसको हम बॉईल कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने पानी रख दिया था पहले से गर्म होने। पानी अच्छे से गर्म हो गया। थोड़ा सा इसमें हम चीनी डाल देते हैं। तो चीनी डालें या नमक डालें, दो में से एक चीज़ इसमें ज़रूर डालें ताकि इसका कलर जो होता है ना ग्रीन, तो ग्रीन ही रहेगा। तो इसके बाद जो पालक मैंने लिया था सभी इसमें डाल के दो हरी मिर्ची मैंने डाल दी है। थोड़ा सा यहाँ पे हरा धनिया डाल देते हैं और बस इसको हम बॉईल कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा इसको बॉईल नहीं करना है हमको, केवल ये सॉफ्ट हो जाएगी, बस इसको हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से ये बॉईल होगी जितनी करनी थी। बस इसको हम गैस को बंद करके थोड़ा ठंडा कर लेते हैं और इसका हम पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट बना करके तैयार कर लिया है। देखिए बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं हुआ था। उसके बाद इधर मैंने अंडे को बॉईल करके तैयार कर लिया था। तो चलिए थोड़ा सा इसमें हम लगा देते हैं कट। तो इस तरह से कट लगा लेते हैं ताकि जब हम अंडे को फ्राई करते हैं तो इसका फूटने का डर, टूटने का नहीं रहता है, नहीं तो ये छिटकता बहुत है। तो इस तरह से अंडे में हमको कट लगा लेना है, तो कोई डर नहीं होता है इसमें जब भी हम फ्राई करते हैं। उसके बाद इसमें थोड़ा सा डाल देते हैं हल्दी पाउडर और थोड़ी सी इसमें रेड चिली पाउडर डाल देते हैं, हल्का सा कलर के लिए, हल्का सा कलर आ जाएगा। और इसको बढ़िया सा हम मिला लेते हैं। तो इस तरह से करके मिर्च और हल्दी अच्छे से मिक्स हो गई, अंडे में कोटिंग हो गई। उसके बाद मैंने यहाँ पे पैन रख लिया था और थोड़ा सा ऑयल डाल के इसमें कर लिया है गरम। और अब जो अंडे मैंने लिए थे उस अंडे को हम यहाँ पे डाल देते हैं और इसको अच्छे से हम सेंक लेते हैं। तो देखिए अंडे का कलर एकदम चेंज हो गया है। तो बस इतना ही सा हमको इसको सेंकना है, तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे नहीं सेंकना है। तो चलिए हम इसको निकाल लेते हैं। निकाल के इसको ठंडा होने अलग रख देते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे ले ली है कढ़ाई और इसमें डाल देते हैं हम दो चम्मच सरसों का तेल। तो ये रेसिपी को आप सरसों के तेल में ही बनाइएगा। और जैसे भी हमारा तेल गर्म होता है यहाँ पे हम डाल देते हैं आधा चम्मच जीरा और एक मैंने तेज़ पत्ता ले लिया है, एक दालचीनी ले ली है। तो इसको भी थोड़ा सा भून लेते हैं। तो हल्का सा इन सबको भूनना ज़रूरी होता है ताकि इसका फ्लेवर निकल के आ जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो प्याज को काट करके तैयार कर लिया था। तो मैंने बड़ा बड़ा ही काटा था, आप चाहें तो इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। और इसको हमको भून लेना है।
तो बस इसको अच्छे से भूनना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो गया और यहाँ पे हम डाल देते हैं एक चम्मच लहसुन और अदरक कूट के मैंने तैयार कर लिया था। तो इसको यहाँ पे मैंने डाल दिया है और अब बढ़िया सा भून लेना है। और अच्छे से भूनने के बाद यहाँ पे मैंने ले लिया है दो टमाटर। तो टमाटर को भी मैंने बारीक काट लिया था और इसको डाल देते हैं। ऊपर से थोड़ा सा हम नमक डाल देते हैं ताकि अच्छे से टमाटर सॉफ्ट हो जाएगा और जल्दी सॉफ्ट हो जाता है नमक डालने से। बस इसको यहाँ पे हम अच्छे से भुनने देते हैं। टमाटर जब तक गलेगा तब तक इधर मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है दो चम्मच दही। तो दही आपको खट्टा वाला नहीं लेना है यहाँ पे। उसके बाद मैंने यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच यहाँ पे रेड चिली पाउडर डाल दिया है। और थोड़ा सा पानी डाल के इसका हम पेस्ट बना करके बढ़िया सा तैयार कर लेंगे। तो देखिए पेस्ट हमारा अच्छा सा बन के तैयार हो गया है। जब भी आप दही डालें तो इसी तरह से डालें तो दही को फटने का कोई डर नहीं होता, नहीं वैसे ही फट जाता है। तो चलिए अब यहाँ पे देखिए टमाटर प्याज सभी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो जो मसाला मैंने बनाया है तो चलिए अब उस मसाले को हम इसी में डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैंने सभी मसाला डाल दिया है और डालने के बाद अच्छे से इसको हमको भून लेना है। तो इसको कंटिन्यू चलाते रहना है, नहीं तो ये दही फट सकता है। गैस की फ्लेम लो रखें और इसको बराबर चलाते रहें। तो देखिए तेल थोड़ा सा ऊपर आने लगा और ये इसमें उबाल आ गया है और ये बढ़िया सा मैंने भून करके इसको तैयार कर लिया। तो आप कलर देख सकते हैं मसाले का बहुत ही ज़बरदस्त आया है। तो बस इसी तरह से मसाला हमको भूनना है। उसके बाद जो मैंने पालक का पेस्ट बनाया था उसको यहाँ पे डाल देते हैं। तो सभी पालक का पेस्ट डाल के थोड़ा सा पानी इसमें खंगाल के डाल दिया ताकि जितना पालक है सभी आ जाए। और अब इसको बढ़िया सा हमको मिक्स कर लेना है। तो देखिए अच्छे से ही मिक्स हो गया है और इसको पकाना बहुत ज़रूरी है। तो इसको बराबर हम चलाते हुए कुछ देर अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको बढ़िया सा पका लेना है। लगभग पाँच मिनट हम इसको पका लेंगे। तो देखिए पाँच मिनट पकाने के बाद इसका कलर भी चेंज हो गया और थोड़ा सा थिक हो गया है। तो अब हमको क्या करना है, जो मैंने अंडे रखे थे फ्राई करके उस अंडे को हम इसी में डाल देते हैं और डालने के बाद इसको बढ़िया सा मिक्स कर लेना है हमको। तो देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया। अब यहाँ पे बारी आती है पानी की। अगर आप इतना ही थिक खाना चाहते हैं तो इसमें पानी नहीं डालें, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा पानी ज़रूर डालेंगे। उसके पहले मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया, क्योंकि मैंने पहले थोड़ा सा नमक डाला था। तो उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया और इसमें एक कप मैंने पानी डाल दिया है, क्योंकि इसको थोड़ा सा हमको पकाना है। अगर आप थिक खाना चाहते हैं तो इसको पानी नहीं डालें। तो मैंने देखिए पानी डाल के भी इसको पाँच से सात मिनट पका लिया है और ये बढ़िया सी हमारी सब्ज़ी बन करके देखिए तैयार है। यहाँ पे करी पत्ता हम निकाल देते हैं।
और आप देख सकते हैं। तो कुछ देर पकाना इसको ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर पकाएंगे नहीं तो अंडे में मसाले का फ्लेवर नहीं जाएगा। तो बस ये बन कर के बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। तो चलिए हम कढ़ाई में सर्व कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में भी सर्व कर लिया है। तो देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सब्जी बनी है। अगर न्यू है और रेसिपी पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बगल में छोटा सा बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friend, thanks for watching.